तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है sachtiwari Sagar Tiwari चैनल पे फिर से एक बार। और आज आप सबने ये थंबनेल देखा होगा तो शायद आप लोग समझ गए होंगे कि किस के बारे में ये वीडियो है। और ये थंबनेल मुझे इसलिए लगाना पड़ा क्योंकि एटलीस्ट आप क्लिक करके ये तो देखेंगे कि वीडियो के अंदर है क्या। और सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूँ उन लोगों से जो लोग भूत प्रेत आत्मा चुड़ैल साया इन सबको नहीं मानते, वो प्लीज़ इस वीडियो को मत देखना और आप कोई भी और वीडियो देख लेना, तो इस वीडियो को बंद कर दें आप लोग। और जो लोग मानते हैं और जिन लोगों के साथ ऐसी घटना ऐसे इंसिडेंट होते हैं तो प्लीज़ वो आज मेरी ये स्टोरी सुने। और आज की स्टोरी में मैं बताऊंगा कि मेरे साथ क्या हुआ से चार पाँच महीने पहले। ये स्टोरी मैं शेयर करना तो चाहता था, लेकिन मेरे को लगा कि जिस जगह पे ये इंसिडेंट मेरे साथ हुआ मैं वहीं रहूं और तब ये स्टोरी आपसे शेयर करूं। तो आप सभी को बता देता हूं, ये मेरा होम टाउन है यूपी में, उत्तर प्रदेश में, और मैं यहाँ पे आया हूँ। जो इंसिडेंट है वो नीचे वाले फ्लोर का, ये सेकंड फ्लोर है, बाकी ये ओपन स्पेस है पूरा। आप सभी को बता देता हूँ कि एक घटना जो मेरे साथ घटी रात को सोते टाइम, वो क्या हुआ आपको मैं बताता हूँ कि रात को दो ढाई बजे के अराउंड मैं अपने दो दोस्तों से बात कर रहा था जो कि बाहर रहते हैं, अमेरिका में रहते हैं, कनाडा में रहते हैं। और हम चार लोग सो रहे थे, दो लोग बाहर सो रहे थे, दो लोग अंदर रूम में सो रहे थे। मतलब एक ओपन टेरेस पे दो लोग बाहर की तरफ थे, दो लोग हम, मतलब मैं और मेरा कैमरामैन, हम साथ में सो रहे थे। तो बात फ़ोन पे करते करते कुछ ऐसी हुई कि मुझे कुछ आवाज़ आई छन छन और खट खट की, जैसे कोई नॉक कर रहा है डोर। तो मैंने इग्नोर किया, मेरे को लगा कि शायद ऐसे ही हो रहा होगा या कोई शायद निकल रहा होगा मेरे घर के सामने से। लेकिन वो फिर से दोबारा हुई चीज़। मैंने अपने फ्रेंड्स को कहा कि यार देखो, मैं ना आपको बाद में कॉल बैक करता हूँ, और मैंने उनको बताया नहीं कि क्या हुआ है एक्चुअली। फिर मैंने फ़ोन को एकदम डिस्कनेक्ट किया और मैं बैठ गया और मैंने बहुत शांत तरीके से उस चीज़ को सुनने की कोशिश करी। तो मुझे लगा कि मेरे राइट साइड में जो विंडो है उसे कोई नॉक कर रहा है, जैसे खटखट छन छन ऐसी आवाज़ आ रही होगी। और ऑल्दो मैं इन चीज़ों में बिलीव नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि ऐसी कोई एनर्जी नहीं होती जो ये सब करती होंगी चीज़ें, और ना ही मैंने आज तक कभी ऐसी चीज़ें फेस करी है। आप मेरी सारी पुरानी वीडियोस देख लेना, उसमें मैं यही कहता हूँ कि बड़ा मुश्किल है ऐसा होना, लेकिन मेरे साथ हुआ और मुझे लगा कि मुझे शेयर करना चाहिए, क्योंकि मैंने अपनी काफ़ी सारी वीडियोस में ये कहा है कि एक हॉन्टेड इंसिडेंट जो मेरे साथ हुआ है वो मैं आपसे जल्दी शेयर करूंगा। तो मुझे लगा कि मैं अपने होम टाउन आ जाऊं और आपसे शेयर करूं। तो फ़ोन रखने के बाद वो आवाज़ मुझे फिर से आई। मेरा कैमरामैन सो रहा था, मुझे लगा कि शायद ये जग रहा होगा और इसने खिड़की को बजाया होगा, लेकिन जब मैंने लाइट ऑन करी तो देखा कि वो सो रहा था। फिर मेरे को लगा कि शायद कोई बाहर होगा। मैं बाहर की तरफ गया, उन दोनों फ्रेंड्स को जो मेरे साथ में थे उनको देखा, वो भी सो रहे थे। फिर मुझे लगा कि शायद बाहर की तरफ कोई होगा या छत की तरफ से कोई निकला होगा। मैंने बाहर देखा, बाहर कोई भी नहीं था। अपने लेफ्ट साइड देखा घर की तरफ, वहाँ पे भी कोई नहीं था। आप सभी को बता देता हूँ, जो मेरा घर है वो बिल्कुल ओपन स्पेस में है। मेरे घर के साथ में ना ही कोई घर है, एक लेफ्ट हैंड साइड पे घर है, बाकी राइट में बिल्कुल खाली है, फ्रंट बिल्कुल खाली है, बैक बिल्कुल खाली है। तो यहाँ से बहुत मुश्किल है रात को दो बजे किसी का निकलना। फिर भी मेरे को लगा कि शायद मे बी कोई औरत वहाँ से निकली होगी, कुछ इमरजेंसी हो सकती है। फिर मैंने देखा, मैं चारों तरफ घूमा, लेकिन मुझे कोई दिखा नहीं। मैं वापस आया, मैं लेटा दोबारा से, मैंने फिर से वही आवाज़ सुनी। और आवाज़ सुनने के बाद क्या हुआ, जो आगे दो बंदे, जो दो मेरे फ्रेंड्स थे आगे सो रहे थे, उसमें से एक मेरा फ्रेंड उठा और मेरे से कह रहा, यार सागर आवाज़ आ रही है क्या? मैंने कहा हाँ, और मैं इसलिए जगा हुआ हूँ। फिर हम दोनों ने दोबारा उठ के पूरे घर में ऊपर नीचे बाहर सारे विंडो चेक करे। मेरे को ये भी लगा कि शायद विंडो कोई ओपन होगी, हवा की वजह से होगा। मैं हर जगह घूमा, बाहर देखा, नीचे गया और हम दोबारा से लेट गए। सब कुछ करने के बाद, चेक वेक करने के बाद, और जब हम लेटे फिर से वो आवाज़ आई। मैंने हनुमान चालीसा चलाई और मेरे फ्रेंड ने बोला आवाज़ आ रही है, तो मैंने उसको यही बोला कि जो साथ वाला फ्रेंड है तू उसके थोड़ा सा क्लोज होके सो जा और हनुमान चालीसा एयरफोन में लगा ले और सुन ले, तो शायद ऐसा ना हो। लेकिन वो आवाज़ आती रही और मैंने इग्नोर किया। और जो मैं करता रहता हूँ, जो मुझे चीज़ें पता हैं, मैंने भगवान का नाम लिया, कुछ ऐसे मंत्र भी पढ़े जो कि मैं हॉन्टेड प्लेसेस पे जाके पढ़ता हूँ वहाँ से वीडियो ख़त्म करने के बाद। और वो आवाज़ उस टाइम पे बंद हो गई।
फिर मैंने सोने की कोशिश जब करी, फिर वो दोबारा से आवाज़ आई, लेकिन मैंने उस चीज़ को अवॉइड किया, बिल्कुल इग्नोर कर दिया। अब जो इस कहानी के अंदर मेन ट्विस्ट है, जो चीज़ फिर से हुई वो ये हुई, अब हम सारे सो गए हैं, मतलब चारों बंदे सो रहे हैं, लेकिन अब बाहर वाला जो मेरा फ्रेंड है, एक तो पहले जो मेरे साथ जग के पूरे एरिया में घूमा और हम आगे सो गए, जो उसके साथ में सो रहा था वो आया, उसने मुझे उठाया और उसने मुझे ये बोला कि भाई कोई आवाज़ आ रही है और मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे आसपास से कोई औरत निकल रही है। मैंने उसको बोला कि देख, ये चीज़ अभी थोड़ी देर पहले भी हमने नोटिस करी थी, लेकिन हमें पता नहीं चला ये क्या है, तो तू एक काम कर, चुपचाप सो जा, और अगर तेरे को डर लग रहा है तो तू मेरे साथ आके सो सकता है। फिर वो हमारे साथ ही आके सो गया। फिर उसे आवाज़ आती रही, उसे नींद नहीं आई। उसने इस पेड़ की तरफ देखा, ये जो मेरे पीछे पेड़ है बिल्कुल, और घूमा भी वो एक दो बार। वो कह रहा मैं भी चेक करता हूँ, ऑल्दो डरता कोई नहीं है, जितने भी मेरे फ्रेंड सर्कल में लोग हैं मोस्टली ऐसे हैं कि कोई डरता नहीं है, लेकिन अब देखो कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ किसी को फील होगी तो ऑब्वियस ही बात है, तो वो कहेगा तो ज़रूर। तो मेरे फ्रेंड्स का कॉल आ रहा था, मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया फिर से, और मैंने फ़ोन को एयरप्लेन मोड पे लगाया और मैं सो गया। फिर जब वो दोबारा उठा, मतलब वो फिर से आया, फिर उठा, मेरे से कह रहा मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई है, कोई छत पे घूम रहा है अब हमारी। फिर वो छत पे गया, छत पे देख के आया, ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन कुछ ऐसे गांव हैं, या शायद आपके साथ भी होता होगा, कोई आप में से होगा यहाँ का, उत्तर प्रदेश का, उसने क्या किया, अपने स्लीपर जो चप्पल थी वो उल्टी कर दी और रख दी जहां हम सो रहे थे। तो अब हम सुबह उठे, उसने मुझे बताया कि भाई मुझे आवाज़ आ रही थी, ऐसी ऐसी बात थी, और मैंने चप्पल उल्टी करके रख दी। उसके बाद से वो आवाज़ होनी बंद हो गई। या हो सकता है चार बज गए होंगे, सुबह का टाइम स्टार्ट हो गया होगा, इसलिए वो आवाज़ बंद हो गई हो। लेकिन ऐसा गांव वालों का मानना है कि अगर कोई ऐसी चीज़ किसी को फील होती है या दिखती है या आवाज़ आती है, तो लोग गांव में ऐसे नुस्खे कह सकते हैं आप, या ऐसी चीज़ें करते हैं जिससे उनको लगता है कि ये चीज़ें दूर चली जाती हैं। अब नेक्स्ट डे हम उठे, फिर रात हुई, फिर देखा ऐसा कुछ हुआ नहीं, वो उस रात की ही कहानी थी। तो मेरा बताने का ये रीज़न था कि आज तक मैंने कभी किसी भी जगह पे ऐसी चीज़ें नहीं देखी, ना सुनी, ना कोई ऐसी आवाज़ों को फील किया। लेकिन कैमरामैन सो रहा था, लेकिन तीन बंदे तो गलत नहीं हो सकते। ऐसी सिचुएशन अगर हुई तो ऑब्वियस ही बात है वो रियल होगी, क्योंकि हर कोई बंदा अपनी अलग अलग बात बोल रहा है। ऑल्दो हमने नेक्स्ट डे डिस्कस भी किया कि ऐसा हुआ है वैसा हुआ है, और काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जिनके साथ ऐसी चीज़ें ज़रूर हुई होंगी। और क्योंकि काफ़ी लोग ऐसी कहानी मेरे से शेयर ज़रूर करते हैं मेरे मेल पे और मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेजेस करते हैं कि किसी के घर से कुछ आवाज़ आती है, किसी को कुछ फील होता है। तो मुझे लगा कि ये स्टोरी मुझे शेयर करनी चाहिए। डर तो लगा था, लेकिन ये हो रहा था मेरे को जो क्यूरियोसिटी हो रही थी वो ये हो रही थी कि ये है क्या। मैं जानना चाहता था ये आवाज़ क्यों आ रही है, क्या कारण है इस आवाज़ आने का, लेकिन वो नहीं पता चल पाया क्या था क्या नहीं था। नेक्स्ट डे मैं उठा, मैंने आस पड़ोस में पूछा तो लोगों का ऐसा कहना है, मतलब मेरे गांव में, कि यहाँ पे कोई ना कोई घूमता है। तो मैंने बोला चलो ठीक है, आपका कहना हो सकता है सही हो, लेकिन तीन बंदों के साथ एक ही चीज़ एक ही रात में हो रही है तो ये कहानी झूठी नहीं हो सकती। लेकिन देखो, मैंने कोई चीज़ देखी नहीं है तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो सच में कोई चुड़ैल थी, भूत था, आत्मा थी, लेकिन कुछ तो ऐसा था जो शायद हमें परेशान कर रहा था उस रात। अब वो क्या था क्या नहीं था वो नहीं पता, बस ये एक स्टोरी है, मेरी एक कहानी है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था। और मैं आप सभी लोगों को बोलता हूँ, अगर आपकी कोई हॉन्टेड स्टोरी है तो ऐसे वीडियो बना के मुझे मेल कीजिए सो that मैं उसे अपने यूट्यूब चैनल पे डाल सकूँ। अच्छी क्लियरिटी होनी चाहिए, अच्छी वॉइस होनी चाहिए, मतलब वॉइस ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोग वीडियो शूट करते हैं तो आवाज़ बहुत कम आती है तो लोग सुन नहीं पाते। तो मैं चाहता हूँ कि अच्छी क्वालिटी की वीडियो होगी तो मैं आपकी वीडियो अपने यूट्यूब चैनल sagartiwari पे अपलोड करूँगा। तो लाइए अपनी कहानी अगर मेरे से मिलती जुलती है। और यही है मेरी कहानी, एक haunted story जो मेरे साथ हुई। और एक और कहानी मैं बताना भूल गया जो मेरे साथ हुई, अगर आप वो जानना चाहते हैं, ऑल्दो वो बहुत ज़्यादा बड़ी स्टोरी तो नहीं है, लेकिन जितनी भी है बहुत इंटरेस्टिंग है। और वो क्या है अगर वो जानना चाहते हैं आप लोग तो कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना। और वो स्टोरी से रिलेटेड एक चीज़ बता देता हूँ, मैं एक हॉन्टेड लोकेशन शूट करके आया, उसके बाद वो चीज़ मेरे साथ हुई। वो क्या हुई अगर जानना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर से sagartiwari ये स्टोरी आपको ज़रूर सुनाएगा। और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वही बंदे देखें जो मानते हैं, और नहीं मानते <clears throat> तो मैं एक ही चीज़ कहूँगा, तो ऐसे भगवान भी आपने नहीं देखा तो भगवान को भी मत मानो। बस आप प्रेजेंस फील करते हो, चाहे वो बुरी शक्ति हो चाहे अच्छी शक्ति हो।
Thank you so much guys, keep supporting. आपने अगर ये वीडियो देखी होगी तो आप याद करें या अपने कोई फ्रेंड की ऐसी स्टोरी याद करें जिसमें शायद ऐसी चीज़ें ज़रूर हुई होंगी। कीप सपोर्टिंग, टेक केयर और Instagram, Snapchat, फेसबुक, ट्विटर पे फॉलो करना ना भूलें। Thank you so much, bye bye.